नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस डिस्कशन में। और आज के हम इस डिस्कशन में बात करने वाले हैं कि UPSC CSAT में जो आपका जो पैसेज रहता है उसको बिना विदाउट रीडिंग, मतलब कि बिना पढ़े उसको कैसे सॉल्व करें ताकि आपकी टाइम की बचत हो, आप और आपका जो CSAT से संबंधित जो फोबिया रहता है, विशेष जो इस हिंदी माध्यम से संबंधित जो छात्र रहते हैं उनका जो फोबिया रहता है, जीएस में तो अच्छे मार्क्स आते हैं लेकिन CSAT में फेल हो जाते हैं। ठीक है, तो इस बात को ध्यान में रखते हुए हम एक सीरीज़ है कि जो आप पैसेज है इसको टाइम वेस्ट ना करते हुए आपके 12 से 15 पैसेज ऐसे आएंगे जो आप इजीली आंसर कर पाएंगे ऑप्शन से देखकर। अब कौन-कौन सी वो चीज़ें हैं वो आपको याद रखनी है, वो कल के लेक्चर में आप देख सकते हैं। ठीक है, आज हम कुछ पैसेज करेंगे, 2021 के पैसेज हैं, आप उनको ऑप्शन के थ्रू ईजिली सॉल्व कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें एलिमिनेट कर सकते हैं। ठीक है, इसके अतिरिक्त एक हम क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन ये है कि 3 की पावर 2019 को अगर 10 से डिवाइड करें तो उसका रिमाइंडर कितना आएगा। तो अगर 3 का मल्टीप्लाई 2019 टाइम करेंगे तो पूरा पेपर ख़त्म हो जाएगा, इसका मल्टीप्लाई आप नहीं कर पाओगे तब भी सॉल्यूशन नहीं आएगा। ठीक है, काफ़ी बड़ा है, तो इसको विद इन ए SECOND कैसे करें। इसके अतिरिक्त कुछ पैसेज हैं उसको कैसे करें, कहीं ना कहीं आपको एग्जाम में अगर आप, आप ये लेक्चर देखते हैं पूरा देखिएगा, आपको एडवांटेज ज़रूर मिलेगा। आपको 2 5 10 15 20 नंबर का एडवांटेज मिलेगा और आप इसकी प्रैक्टिस करते हैं तो 30 से 40 आपको नंबरों का एडवांटेज मिलेगा और जो आपका जो CSAT का फोबिया है वो ख़त्म होगा। ठीक है, तो किस टैगलाइन के साथ, बीइंग लॉजिकल, प्रैग्मेटिक, ये सारी चीज़ें कब होगी, जब हम लॉजिकल रहेंगे, प्रैग्मेटिक मतलब प्रैक्टिकल रहेंगे, सारी चीज़ें तभी होंगी। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न, प्रश्न ये है कि 3 की पावर 2019 को 10 से डिवाइड करें तो उसका रिमाइंडर कितना है। सबसे पहले इस बात को समझें कि 3 की पावर 4 क्या होता है, 81, और 81 को अगर हमने 10 से डिवाइड किया तो रिमाइंडर कितना आया, 1 आया। इतना आपको समझ में आया कि 3 की पावर 4 को अगर हम 10 से डिवाइड करेंगे तो 1 आएगा। इसका अगर हम 1 आएगा और 1 की पावर कुछ भी करते जाएं तो उसका भी आंसर 1 आएगा, क्योंकि 1 की पावर कुछ भी करेंगे तो 1 ही आएगा। तो हमारे पास कितनी है, 2019 है, तो हम इसको ऐसे लिख लें 2016 प्लस 3। इसमें अगर हम 4 से डिवाइड देंगे तो ये आएगा आपका 504 इंटू फोर प्लस का। ठीक है, इतनी बात को आप समझ गए। ये हमने क्यों किया, इसलिए किया। देखो सबसे पहले हम इस बात को करेंगे कि आपने क्यों किया, क्योंकि यहाँ पे आप क्या करो, थ्री की power two zero one nine को लिख लो, थ्री की power two zero one six into three की पावर थ्री, बात एक ही है। इसको ये लिख लो थ्री की power four five zero four into three की पावर थ्री, ठीक है। इसकी वैल्यू वन आई और ये कितना आएगा ट्वेंटी सेवन, तो one into twenty seven, twenty seven, twenty seven में अगर टेन से डिवाइड करेंगे तो सेवन हमारा क्या आएगा, ठीक है। इजीली आप इसको कर सकते हो। इसको बेसिकली बोलते हैं चाइनीज रिमाइंडर थ्योरम, ठीक है। चाइनीज लोग भी हमारी UPSC में आ गए, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये बेसिकली होता है ए बराबर बी मॉड एक्स। अब एक्स की जगह पे टेन आ सकता है, हंड्रेड आ सकता है, वन थाउजेंड आ सकता है, इससे ज़्यादा नहीं आएगा, ठीक है। इस बात को देखेंगे तो इसको सॉल्व करने का तरीका ये है कि आप साइकिल में ऐसा चेंज करो कि वो वन आए डिवाइड करने, वन आएगा तो वन की पावर कुछ भी करेंगे तो वो वन ही आएगा। इसकी इजीली डिवाइड देके हम इसका रिमाइंडर निकाल लेंगे, ठीक है। ये समझ लिया आपने। दूसरा पैसेज के बारे में हम बात करते हैं। पैसेज क्या है? पैसेज ये है, पैसेज को नहीं पढ़ेंगे, बिना पढ़े हम आंसर तक पहुंचेंगे। पैसेज इसके, इसको हम नहीं पढ़ते हैं। इसमें कहा गया है निम्न में से कौन सी कृषि पद्धतियां हैं, मतलब कि जो एग्रीकल्चर प्रैक्टिस हैं वो पर्यावरण के अनुकूल हैं, परिस्थिति के इकोलॉजी के अनुकूल हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप इसमें क्या किया करो, जो रॉन्ग आंसर है उसको चूज करने का प्रयास करो। इसमें आपको एक शब्द दिख रहा होगा, उर्वरक सिंचाई, फर्टिगेशन। फर्टिगेशन में क्या होता है, उर्वरक का अधिक से अधिक हम क्या करते हैं, उपयोग करते हैं। उर्वरक का अधिक से अधिक उपयोग करेंगे तो जो सॉइल है उसकी प्रोडक्टिविटी कम होगी। कहने का मतलब है कि वो नेचुरल फार्मिंग को बढ़ावा नहीं देगा। ये तो हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि तो इसके अगेंस्ट है, तो ये गया, तो इसका मतलब ये गया और ये, इसमें तो या तो आंसर ये होगा या तो ये होगा। सिक्स देख लेते हैं, ऊर्ध्व ऊर्ध्वाधर फार्मिंग मतलब कि कृषि। वर्टिकल फार्मिंग में क्या होता है, जो सॉइल एरोजन रहता है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए की जाती है, लेकिन ये ज़्यादा अप्रोप्रिएट हमको दिख रहा है वन फोर फाइव, ठीक है, इसमें ज़्यादा है। भूमि संरक्षण और फोर्थ नंबर पर मिश्रित कृषि, इसमें क्या होता है, मिक्स जो एग्रीकल्चर रहता है, इसमें आप क्रॉप और विथ जो लाइव स्टॉक रहते हैं उसको भी साथ रखते हैं। फाइव नंबर पे आपको पॉलीकल्चर, एक से अधिक कृषि को एक साथ उगाना, जिससे क्या होता है डाइवर्सिटी और सॉइल की जो प्रोडक्टिविटी है वो हमको बढ़ी हुई देखने को मिलती है, तो इसलिए इसका आंसर ए हो गया, ठीक है।
दूसरा इन्होंने पूर्व अवधारणाओं के बारे में पूछा है। अब इसमें एक क्वेश्चन देखो, इन्होंने कहा है अंजीर के वृक्ष वहाँ भी उग, उग सकते हैं जहाँ अन्य बड़े कष्टी वृक्ष की जनजातियाँ नहीं। तो आपने देखा अंजीर के वृक्ष तो अंजीर का वृक्ष कोई मतलब कि डेट वाला तो ट्री है नहीं, तो वहाँ नहीं उगेगा, ठीक है, वहाँ भी प्रजातियाँ उगती हैं, वहाँ भी स्पीसीज उगती हैं। देखो ये बेकार सा स्टेटमेंट हमको देखने को मिल रहा है, तो ये ऑप्शन गया और ये गया, बचा थ्री वन थ्री फोर। अब यहाँ पे देखो प्रकृति वनों में अंजीर के वृक्ष प्राय आद आदरिक जातियाँ मतलब कि keystone species, keystone species वो होती हैं अगर कोई मतलब की स्पीसीज है उसके आसपास का इन्वायरमेंट, उसके आसपास की स्पीसीज, उससे संबंधित जितनी भी चीज़ें होती हैं उस पर निर्भर करती है। कुल मिला के कहा जाए तो वहाँ का इन्वायरमेंट की स्टोन स्पीसीज निर्भर करती हैं। और इसमें एक बात कही गई है जो अंजीर के वृक्ष हैं फल फल बच्चियों को बढ़ावा दे रहे हैं, मतलब ये इन पे डिपेंडेंट हैं अंजीर के वृक्षों पर, इसलिए क्या होगा, ये सही होगा, नहीं भी पढ़ते तब भी सही होता। जैव विविधता के संरक्षण में पवित्र वृक्षों की भूमिका हो सकती है, सिंपल सा स्टेटमेंट है, मे बी की बात कर रहा है, हाँ हो सकती है। अन्य वृक्षों की के बीजों के प्रकीर्णन अंजीर के वृक्षों की भूमिका होती है, ठीक है, तो ये भी सही है आपका, तो इसलिए आंसर क्या होगा, डी होगा। तो इस प्रकार से आप इसमें कर सकते हैं। कल के लेक्चर आप जरूर देखिएगा, प्ले लिस्ट बनी हुई है, इसमें आपको बहुत सारे ऐसे प्रश्न मिलेंगे जो पंद्रह से अठारह के बीच आज प्रश्न मिलेंगे, ईजिली आप उनको कर पाएंगे। पैसेज की बात कर रहा हूँ केवल, तो फोबिया को दूर कीजिए, एग्जाम में बिना फोबिया के जाइए, इस बात को ध्यान रखिए आप। आज के डिस्कशन में इतना ही था। आगे हम अगर आप और डिस्कशन चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करिएगा। आ-, आगे का डिस्कशन नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।